Hey guys welcome back to my channel. तो fireboltt ने लॉन्च कर दी है अपनी एक और नई ब्लूटूथ कॉलिंग स्मार्ट वॉच जिसके अंदर आपको 1.83 इंचेस का बड़ा डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है। उसी के साथ इसके अंदर बहुत सारे और भी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे एक अफोर्डेबल प्राइस सेगमेंट के अंदर। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ और इन्फॉर्मेशन। बाकी अपन एक बार इसके बॉक्स को ओपन करके चेक करते हैं। तो बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले देखने को मिल जाएगी ये स्मार्ट वॉच और काफ़ी सही दिख रही है। बाकी एक बार इसे निकाल के चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो इस टाइप से देखने को मिल जाएगी। बाकी कुछ और एक बार कंटेंट्स चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे प्रोवाइड की गई है यूजर मैनुअल और यूजर मैनुअल के अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। बाकी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी चार्जिंग केबल, तो magnetic two pin charging cable का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और कुछ कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे जो कि fireboltt के सभी प्रोडक्ट्स के साथ देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले है बुक माई शो का वाउचर और उसके बाद है यहाँ पे वारंटी रजिस्ट्रेशन कार्ड। तो यहाँ पे इस वाले क्यूआर कोड को स्कैन करके वारंटी के लिए रजिस्टर कर सकते हो। और नेक्स्ट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है बोल्ट प्ले का सब्सक्रिप्शन का कार्ड और उसके बाद है गाना सब्सक्रिप्शन। तो ये सभी कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो सबसे पहले अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी और फर्स्ट इंप्रेशन की, तो इस वॉच के अंदर 46.48 mm का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे इसका जो बटन है वो सेंटर पे प्लेस किया गया है जो कि इसको प्रीमियम लुक्स देता है। उसी के साथ इस वॉच के अंदर साइड्स में मेटल बिल्ड देखने को मिल जाएगी और बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट बिल्ड है। और इस वॉच के अंदर इस साइड में स्पीकर और इस साइड में माइक्रोफोन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो ये भी एक कॉलिंग वॉच होने वाली है। बाकी बैक साइड की बात की जाए तो यहाँ पे fireboltt के ब्रांडिंग के साथ कुछ सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। और इस वॉच के अंदर रिमूवेबल स्ट्रैप्स का ऑप्शन है, यानी कि मार्केट से कोई भी स्ट्रैप्स परचेज करके लगा सकते हो। ओके, सो वॉच को मैंने ऑन कर दिया है और सबसे पहले अगर बात करें डिस्प्ले की, तो इस स्मार्ट वॉच के अंदर 1.83 इंचेस का डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है और इसके अंदर 240 बाई 284 पिक्सल्स का रिजोल्यूशन देखने को मिल जाएगा और ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी काफी अच्छी रहने वाली है। बाकी यहाँ पे बेजल्स की बात की जाए तो नीचे की साइड में हल्के से मोटे बेजल्स है, तो बेजल्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बाकी टॉप में और साइड्स में बिल्कुल भी बेजल नहीं है तो उसकी कोई टेंशन नहीं है, पर नीचे की साइड में हल्के से ज्यादा है। बाकी अगर ब्लैक कलर में कोई वॉच फेस लगाओगे तो उतने ज्यादा विजिबल नहीं होंगे। और इस स्मार्ट वॉच के अंदर ब्राइटनेस बहुत अच्छी खासी प्रोवाइड की गई है, डायरेक्ट सनलाइट में भी इसका डिस्प्ले विजिबल हो जाता है। तो कम से कम इसके अंदर 500 निट्स की तो ब्राइटनेस प्रोवाइड की ही गई है और उसके ऊपर भी हो सकती है। बाकी यहाँ पे आउटडोर विजिबिलिटी सही है। यूआई की बात करें तो नीचे की तरफ स्वाइप करके कंट्रोल पैनल देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे एक नया ऑप्शन ऐड कर दिया गया है वाटर रिजेक्शन वाला। तो अगर आपके वॉच के स्पीकर के अंदर थोड़ा बहुत पानी वगैरह चल जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो।
कंटिन्यूसली एयर ब्लो होगी इसके स्पीकर में से और इस टाइप से वाटर को इजेक्ट कर सकते हो तो ये एक अच्छा फीचर है। और उसके बाद राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे और डिस्प्ले की स्मूथनेस ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी, लैग्स वगैरह नहीं होते, वो अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे आपको और भी मेन्यू स्टाइल देखने को मिल जाएगी, तो वो भी एक बार चेक कर लेता है। तो इसके अंदर टोटल थ्री मेन्यू स्टाइल्स प्रोवाइड की गई है। अभी मैंने आपको बताई हनीकॉम वाली, बाकी यहाँ पे लिस्ट और ग्रिड भी देखने को मिल जाएगी, तो लिस्ट के अंदर एप्लीकेशन वगैरह ढूंढना ईजी रहेगा। बाकी ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो मैसेजेस वगैरह देख सकते हो, फोन के नोटिफिकेशन, और लेफ्ट की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की गई है। ये सभी कंपोनेंट्स को आराम से एक्सेस कर सकते हो। इस वॉच के अंदर क्राउन वर्किंग नहीं रहेगा, तो आपको अगर वॉच फेसेस को चेंज करना है तो मैन्युअली इसी तरीके से चेंज करना पड़ेगा। कुछ inbuilt four to five watch faces देखने को मिल जाएंगे और एप्लीकेशन के अंदर और भी वॉच फेसेस प्रोवाइड किए गए हैं और कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो। बाकी ये smart watch I P sixty seven water resistant होने वाली है, यानी कि थोड़ा बहुत पानी वगैरह गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी चलिए अब एक एक करके एप्लीकेशंस चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्टिविटी का और इसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी और पेडोमीटर की एक्यूरेसी काफी इंप्रेसिव है इस स्मार्ट वॉच की। उसके बाद यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है कॉलिंग फीचर और यहाँ पे कॉन्टेक्ट्स में आप एक्सेस कर सकते हो या फिर रिसेंट कॉल चेक कर सकते हो या फिर डायरेक्टली डायलर से भी किसी को कॉल्स वगैरह कर सकते हो। तो एक कॉल करके बताता हूँ।
स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है। प्रीपेड सेवाओं के लिए एक दबाएं, पोस्टपेड सेवाओं के लिए दो दबाएं, एक्सट्रीम फाइबर और फिक्स लाइन के लिए तीन दबाएं, एयरटेल डिजिटल टीवी सेवाओं के लिए।
उसके बाद इसके अंदर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हार्ट रेट सेंसर का और इस स्मार्ट वॉच के अंदर वर्किंग हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाएगा। और ये स्मार्ट वॉच एयर के अंदर रीडिंग शो नहीं करती है और इसकी रीडिंग को मैंने ऑक्सीमीटर से कंपेयर करके देखा है और काफी हद तक ऑक्सीमीटर से मैच करती है इसकी रीडिंग्स। बाकी यहाँ पे आप डेटा एक्चुअली ग्राफ के अंदर अच्छे से एक्सेस कर सकते हो। बाकी उसके बाद है स्लीप मॉनिटर और स्लीप मॉनिटर भी इस वॉच के अंदर वर्किंग होने वाला है। fireboltt की ऑलमोस्ट सभी वॉचेस के अंदर स्लीप मॉनिटर वर्किंग रहता है और इसके अंदर आपको रेस्टफुल और लाइट स्लीप देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे है SpO2, तो एक बार SpO2 को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कुछ रेड लाइट सेंसर्स प्रोवाइड किए गए हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। बाकी SpO2 के ऊपर आप उतना ज्यादा रिलाई नहीं कर सकते। उसके बाद इसके अंदर प्रोवाइड किए गए हैं स्पोर्ट्स मोड और इसके अंदर 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे लास्ट में प्लस का आइकन है और इसके ऊपर क्लिक करके और भी स्पोर्ट्स एक्सेस कर सकते हो। बाकी पेडोमीटर की एक्यूरेसी अच्छी देखने को मिल जाएगी इस स्मार्ट वॉच के अंदर और स्टेप्स वगैरह चेक कर सकते हो। उसके बाद एक्सरसाइज रिकॉर्ड्स चेक कर सकते हो, वेदर देखने को मिल जाएगा प्रीवियस सेवन डेज का और फिर है ऑप्शन मैसेजेस का और इसके अंदर नोटिफिकेशन वगैरह देख सकते हो फोन के।
और उसके बाद है एआई वॉइस असिस्टेंट वाला फीचर और अगर आपके पास आईओएस है तो सीरी इनेबल हो जाएगी और अगर एंड्रॉयड है तो गूगल असिस्टेंट वाला फीचर इनेबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे है रिमोट कैप्चर का फीचर, म्यूजिक प्लेयर है और उसके बाद है अलार्म्स, तो अलार्म्स वगैरह भी सेट कर सकते हो इस स्मार्ट वॉच के अंदर और एप्लीकेशन से सेट करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि डायरेक्टली आप स्मार्ट वॉच से सेट कर सकते हो। उसके बाद है टाइमर और टाइमर आप स्टार्ट कर सकते हो या फिर कस्टमाइज भी कर सकते हो। उसके बाद है स्टॉप वॉच का फीचर और इसको भी यूज कर सकते हो। फिर है यहाँ पे फ्लैश लाइट और इस वॉच को एज अ फ्लैश भी यूज कर सकते हो। और उसके बाद है फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन और गेम्स भी प्रोवाइड किए गए हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। तो फ्लैपी बर्ड 2048 और यहाँ पे बैटलशिप वाला गेम देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद है कैलकुलेटर और क्योंकि इस स्मार्ट वॉच का टच रिस्पॉन्स अच्छा है तो कैलकुलेशन वगैरह भी आराम से कर सकते हो। और लास्ट में देखने को मिल जाएगा सेटिंग्स और इसके अंदर पहला ऑप्शन है डिस्प्ले का, तो यहाँ पे आप ये सभी को एक्सेस कर सकते हो और रीच टू वेक गेस्चर भी है इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और उसके बाद यहाँ पे वाइब्रेशन और रिंग इंटेंसिटी सेट कर सकते हो। फिर प्रोवाइड किया गया है डीएनडी मोड और उसके बाद यहाँ पे फोन सेटिंग्स है, लो पावर मोड है और फोन रीसेट है और सिस्टम के अंदर बेसिक से फीचर्स है और लास्ट में है अबाउट सेक्शन। तो ओवरऑल ये सभी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इस स्मार्ट वॉच के अंदर। और लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की तो ये स्मार्ट वॉच आपको देखने को मिल जाएगी इस रिपब्लिक डे सेल में अंडर टू थाउजेंड रुपीज और टू थाउजेंड रुपीज के हिसाब से काफी वर्थ इट रहने वाली है क्योंकि 1.83 इंचेस का बड़ा डिस्प्ले है, प्लस यहाँ पे फीचर्स काफी सारे हैं और फिटनेस फीचर्स की एक्यूरेसी काफी अच्छी है। तो इस वॉच को आप जरूर से कंसिडर कर सकते हो। बाकी इसकी Buying link देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, तो डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक कर लेना। बाकी उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से करना। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।